हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं।
Animal kingdom या animal classification. जंतुओं को सबसे पहले दो वर्गों में बांटा गया था, कैरोलस लीनियस ने बांटा था, जंतु और पादप दो वर्गों में बांटा था। उसके बाद हेकेल ने तीन जगत वर्गीकरण का प्रतिपादन किया। जंतु और पादप पहले से थे, इन्होंने प्रोटिस्टा जोड़ दिया हेकेल ने। चार जगत वर्गीकरण का प्रतिपादन कोपलैंड ने किया, जंतु पादप प्रोटिस्टा थे, इन्होंने मोनेरा जोड़ दिया। पांच जगत वर्गीकरण का प्रतिपादन आर एच वाइटकर ने किया था। वाइटकर, वाइटकर ने पांच जगत वर्गीकरण का प्रतिपादन किया था। जंतु पादप प्रोटिस्टा मोनेरा थे और इन्होंने लाकर कवक जोड़ दिया। तो इस प्रकार से जंतुओं का पांच संघ बना, पांच संघ में बांटा गया, जंतुओं को पांच जगत में बांटा गया, जंतु पादप प्रोटिस्टा मोनेरा और कवक। जैसे बोल देंगे ल है ल, वो कहे, क्या है, <laughs> जवाब में आएगा क्या है, वो बोलेगा ल है, तो बोले क्या है, तो यानी कि ल है, यानी कि ल से लीनियस है, हैकल क्या है, यानी कोपलैंड और हॉट से वाइटकर। जीव, जीव को दो वर्गों में विभाजित किया गया है, प्रोकैरियोट्स जीव और यूकैरियोट्स जीव। प्रोकैरियोट्स क्या होता है, जो प्रोकैरियोटिक कोशिकाओं से मिलकर बनता है, और यूकैरियोटिक्स कोशिकाओं से जो मिलकर बनता है उसे यूकैरियोट्स जीव कहते हैं। प्रोकैरियोटिक्स और यूकैरियोटिक कोशिका को हम लोग पीछे पढ़ चुके हैं, सेल चैप्टर में, कोशिका चैप्टर में पढ़ चुके हैं। प्रोकैरियोटिक्स, जो प्रोकैरियोट्स होते हैं उन्हें ही मोनेरा कहा जाता है। हमने अभी देखा कि पांच वर्गों में बांटित किया गया, पांच जगत, यानी कि जंतु, पादप, मोनेरा, कवक और प्रोटिस्टा, ये पांच वर्ग हैं। तो जीव को पहले प्रोकैरियोट्स में, उसके बाद यूकैरियोट्स में। प्रोकैरियोट्स को ही मोनेरा संघ कहा जाता है और यूकैरियोट्स को पुनः दो भागों में बांटा गया है, एक कोशिकीय जीव और बहुकोशिकीय जीव। एक कोशिकीय जिनका शरीर केवल एक ही कोशिका से मिलकर बना है और बहुकोशिकीय जिनका शरीर बहुत सारी कोशिकाओं से मिलकर बना है। एक कोशिकीय जीवों को प्रोटिस्टा कहा जाता है, प्रोटिस्टा। अभी हमने लोगों ने जंतु, पादप, प्रोटिस्टा, मोनेरा और कवच पांच जगत देखे। तो जीव को दो भागों में बांटा गया, प्रोकैरियोट्स, यूकैरियोट्स। प्रोकैरियोट्स को मोनेरा कहा गया और यूकैरियोट्स को दो भागों में बांटा गया, एक कोशिकी, बहुकोशिकी। एक कोशिकी को प्रोटिस्टा कहा गया और बहुकोशिकी को पुनः दो भागों में बांटा गया, कोशिका भित्ति रहित और कोशिका भित्ति सहित, यानी कि विदाउट सेल वॉल और विद सेल वॉल। तो कोशिका भित्ति रहित, जिनमें कोशिका भित्ति नहीं पाई जाती है उन्हें Animallia कहते हैं, यानी कि जंतु।
जंतु कहते हैं। और जिनमें कोशिका भित्ति पाई जाती है तो उन्हें दो भागों में बांट सकते हैं, बांटते हैं। एक प्रकाश संश्लेषण नहीं करने वाले, एक प्रकाश संश्लेषण करने वाले। तो जो प्रकाश संश्लेषण नहीं करने वाले हैं उन्हें बोलते हैं कवक, और जो प्रकाश संश्लेषण करने वाले हैं उन्हें बोलते हैं पादप। इस प्रकार से पांच संघ आपको मिल गए। पांच संघ में विभाजित हो गया। जीव को दो भागों में पहले बांटा गया, प्रोकैरियोट्स, यूकैरियोट्स। प्रोकैरियोट्स को मोनेरा कहा गया, यूकैरियोट्स को दो भागों में बांटा गया, एक कोशिकी बहुकोशिकी। एक कोशिकी को प्रोटिस्टा कहा गया, बहुकोशिकी को दो भागों में बांटा गया, कोशिका भित्ति रहित, कोशिका भित्ति सहित। कोशिका भित्ति रहित वाले को जंतु कहा गया और कोशिका भित्ति सहित वाले को दो भागों में बांटा गया, प्रकाश संश्लेषण नहीं करने वाले और प्रकाश संश्लेषण करने वाले। प्रकाश संश्लेषण नहीं करने वाले को कवक कहा गया और प्रकाश संश्लेषण करने वाले को पादप कहा गया।